यूपी के अंदर फैन किस किस पॉइंट पर लगाना है जूमर का पॉइंट कहा पर आएंगा और अगर हमारे फैन मेटल बॉक्स अगर हमारे सेंटर से कई और निकलते हैं तो हमें सेंटर से वहाँ पर फास्टनर कैसे मारना है और फास्टनर के तुरूब में फैन के पॉइं निकालने यह देखिए ऐसे डिजाइन बनाकर चले आते प्योपी वाले बाद में हमें वायरिक करना होती है तो हम चलिए देख लेते हैं पहला फासनर अपने पहले सेंटर निकाल लिया देखिए वहां हमारा फैन मेटल बॉक्स जो था वहां पर हमारा सेंटर चूप रहा था इसके लिए हमने इदर फासनर के लिए बढ़े ट्रील मशिन से होल कर दिए और अब हम फासनर इसमें ठोकेंगे जब तक के पहला फासनर लग रहा है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देए इसी वीडियो के लिए इलेक्ट्रिकल रिलेटेड वीडियो में मेरे चैनल पर लाते रहे ताओ एक फैन हमारे इदर तो लग जाएगा वैसी इदर यह हॉल जो है इसकी साइज 16 वाए 12 की है इसमें दो फैन है और बीच में जूमर के लिए भी हमें एक फासनर लगाएंगे पासनर को आप अच्छे से ठोक दे ताकि वो फीट हो जाए अंदर आपको बराबर मेजर्मेंट करके दोनों तीनों फासनर जो है जही से लगा लिने पासनर लगाने का तरीका आप लुडियों में देख रहे है इसी तरह से हमें पहले ट्रिल करके खूल करने ना रहे दे दासे में की बीट से ये अपना हैमर में दासे में का बीटा में लगाना पड़ता है और देखे इस पे हम फैन का जोए पाइप वो भी पिट कर देगी और पाइप में से जो फैन की वायर से वो भी डातेगी भी अधर हमारा वीजो लग रहा है जूमर के लिए के ,2 टोनों फैन्स vet के शेंटर प्रन में निकालिए कि मार्किंग ले रहा है इसकी मार्किंग के बाद में हम यहां पर कि दसन्मबर के बीट के हो हुल करें गुआ है मई से हें डेखे nostro video । टरीके से यह lebih यह आप ही सही से लगाए आपका फासना है पंका यहां पर पंका नहीं यहां पर जुमर के लिए हम फास्टनल लगा रहे हैं कि याद रखिए कभी भी फास्टनल के लिए दस नंबर का बीटी हम इसमें लगाते हैं कि अगर इसे जरा ताकत से जोर लगा कर ठोपना पड़ता है अगर कोई सवाल चल रहा है तो आप फिरिली कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपको जवाब जरूर दूँगा वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले ऐसे ही अमेजिक कंटेंट्स के लिए अगर आप भी इंट्रेस्ट रखते हैं इलेक्ट्रिकल का काम करना और सीखना और सीकाना तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें अब यहाँ से इस पे कंटिन्यू रेगुलर वीडियोस इलेक्ट्रिकल डेलेटेड आती रहेंगे